श्री पुरुषोत्तम सहस्त्र नामस्तोत्रम प्रथम्सकंद श्लोक अने तेना अर्थ श्री कृष्णह सच्चिदानंदो नित्य लीला विनोदकृत सर्वागम विनोदीच लक्ष्मी शह पुरशोत्तमह अर्थ परब्रह्म पोन पुरुषोतम सर्व व्यापक पूर्णानंद सत्त चेत आनंदमै स्वरूप वाला सत्ता चैतन्य अने आनंद जेम्नू स्वरूप छे सदा सर्वदा लीला रूपे विनोद करनारा आत्म रमन करनारा अने भक्त जनोना मनोरत सिद्ध करवा बहार रमन करनारा सर्व वेदो वडे विनोद करनारा वेदो मा सर्व वाणन प्रभू सबंधी होवा थी वेद रूपे पण श्री हरीच छे लक्ष्मी जिना प्राणपती ब्रह्मादी सर्व पुरुषोमा उत्तम क्षर्थी अतित अने अक्षर्थी पन उत्तम होवा थी पुरुषोत्तम आदी कालह सर्व कालह कालात्मा मायय आवृतह भकतो द्वार प्रयतनात्मा जगत करता चगन्मयह भगवाननी प्रुक्रूटी माथी कालनू प्रागट्य थवचे, माटे काल पन भगवाननू स्वरूप छे सर्वमा प्रथम काल रूप, सर्वने प्रेणा करनार, सर्वनो प्रलै करनार, भूत भविश्य अने वर्तमान रुपे, नित्य विद्यामान सदा गतिशिल, क्रियाशिल, सर्वने उत्पन करनार काल छे, माटे सर्वना कारन रुपे, सर्व कालनुझ रूप छे अविनाशी काल रुपे, काल रुद्र रुपे जेनो आत्मा छे, कालना पन आत्मा, कालने सत्ता स्फूर्ती आपनार जरे धर्मनों नाश थाई छे, तरे जेमनों आत्मा अवतार थाई छे, ते प्रभू, माया थी विटा एला धंका एला, योग मायाना पड़्दा थी धंका एला, सर्वने प्रगट देखाता नथी भक्तों नो उत्थार करवामा प्रयतन श्रील रहनारा, भक्तों ना उत्थार माटे प्रयतन रूप साधन पन भगवान छे, भक्तों ना उत्थार माटे अवतार धारण करनार स्थावर जंगम रूप जगत रचनारा एज जगत करता छे सर्व स्वरूपे भगवानत छे श्री हरी एज जगत छे जगत एज हरी छे आ जगत मा देखाय छे ते सर्व इश्वर्थी परिपोन छे आ जगत भगवत स्वरूप अने भगवत कार्य रूपे स्वयम परप्रम्व परमात्माच्छे नाम लीला परो विश्णुहूं व्यासात्मा शुकमोक्षदह व्यापी वैकुंठदाताच श्रीमद भागवतागमह दिव्य नाम अने लीलावाडा नाम तथा लीलावने फेलावनारा अनन्त कोटी ब्रह्माडा धिश्वर होवाथी अनन्त नाम अने लीलाव करनारा विश्व व्यापक देश काल्थी अपरी छिन्न व्यास जेमनो आत्मा अवतार छेते सुकदेव जीने मायामा पन मुक्त करनार व्यापी वैकुठने आपनारा श्रीमत भागवतनो सर्वरीते बोधापनारा श्रीमत भागवतने प्रगट करनारा आ ओगनिस नामो प्रथम सकंधना प्रथम अध्याईना त्रोन श्लोको माथी प्रगट करेला छे शुकवाग अम्रुताप्तिन्दुहु साउनकात्य खिलेष्ठदह भक्ती प्रवर्तक स्त्राता व्यास चिन्ता विनाशकह शुकदेव जीनी वानी रूप अम्रुत सागर्ना चंद्रमा शौनकादी मुनी जनोने सर्वत्तम भक्ती रस्नु दान करनारा भक्ती मार्गना प्रवर्तक प्रचार करनारा निर्मल अंतकरन वाला परम हंसोने विशुद्ध प्रेम लक्षणा भक्ती योगने आपी एमना द्वारा प्रेम लक्षणा भक्ती मार्गना प्रचार करनारा भक्ती द्वारा रक्षण करनारा नारज्ची रुपे व्यास देवनी चिंताने हरनारा सर्वसिद्धांत वागात्मा नारदात्य खिलेष्टदह अंतरात्मा ध्यान गम्यो भक्ती रत्न प्रदायकह सर्वसिद्धांतो चेमनी वाणीमा भरेला चे सर्व सिध्धांतों नी वाणी मां जेमनू स्वरूप छे, समाधी भाशा रूपे सर्व सिध्धांतना प्रतिपादक नारज्जीने सर्वस्रेष्ट वस्तू परा भक्तीनो लाभापनारा ध्यान्थी प्राप्ट थैशके तेवा भक्ती रुपी अमुल्य रत्ननु दान करनारा मुक्त पसरुप्य हा पुर्णात्मा मुक्ता नाम्रति वर्धना भक्त कार्येक निरतो द्रोन स्त्रविनिवार कह मुक्त जनोथी प्राप्ट थवा योग्य परिपून आत्म स्वरुप वाड़ा सकल गुण परिपून भक्ती रस्थी पून आत्म वाड़ा मुक्त भक्तोनी प्रेम भक्तीमा अलवकिक स्ने वधार नारा भक्तोना कार्य करवामा नित्य प्रयत नशिल भक्तोना कार्य रूप भजनमा नित्य रमन करनार अश्वत्थामाना ब्रह्मास्त्रनू निवारन करी पांडवुनी रक्षा करनारा भक्त स्मय प्रणेताच भक्त वाक्परी पालक ह। ब्रह्मन्य देवो धर्मात्मा भक्ता नाम्च परिक्ष कह। भक्तोने विस्मय पमाणनारा भक्तोना गर्वने दूर करनारा भक्तोना वचन्नू पालन करनारा ब्रह्मन्य पुरुषोमा लिला करनारा धर्मरूपी स्वरूपणा नल युदिष्ठार्दिना आत्मस्वरूप धर्मने माटे अवतार धर्नारा भक्तोनी उन्नती करवामा परिक्षा लेनारा आसन्न हीत करताच, माया हीत कर प्रभुहू उत्तरा प्राण दाताच, ब्रह्मास्त्र विनिवारकहू सर्वनु सत्वर हीत करनारा, लौकी कृते हीत करनारा लक्ष्मीनु हीत करनारा, धनादी पदार्थो द्वारा हीत करनारा परम समर्थ उत्तराना घर्बनु रक्षन करी एने जीवन्दान आपनारा कार्य करवामा सफल एवा ब्रह्मास्त्रनु निवारन करनारा सर्वतह पांडवपती परिक्षित्चु त्विकारणं गुधात्मा सर्ववेदेशु भक्तै करुदयं गमह सर्व रिते सर्व तरफ्थी पांडवुनी रक्षा करनारा घर्ब दोष्ने दूर करी परिक्षित राजानी सुध्धी करनारा सर्व वेदोमा निगूट स्वरुप वाला परमानंद स्वरुप क्रुष्ना नंदना समान बीचो कोईपन आनंद नथी करन के जिम्नू यथार्थ प्रती पादन वेदोपन करी शक्ता नथी भक्तोना रुदयमा स्थीत करनारा भक्तो जैना रुदयमा वसे छे तेवा कुंति स्थुत्यः प्रसन्नात्मा परमात्पूत कार्यकृत भिश्ममुक्ति प्रदह स्वामी भक्त मोह निवारकह कुंति जी द्वरा स्थुती कराएला प्रसन्न चीत वाला भक्तो पर कृपा करवामा तत पर अती आश्चरिय जनक कार्याने करनारा भक्त प्रति पक्षि भिश्मपितामहने मुक्ति आपनारा परमकृपालु श्रीकृष्ण भक्त अने भगवान परसपर तन्मय बनी गया होवा चता भगवान नित्य स्वामी छे अने भक्त नित्य दास छे भक्तो ना मोह अग्णने कृपा करी दूर करनारा सर्व अवस्था सुसम्सेव्य समसूख हित प्रदह कृत कृत्य सर्व शाक्षी भक्त स्त्रीरति वर्धनह सर्व अवस्थामा सुक्ति सेवन करवायोग्य सर्व समान निर्विकार सूख अने कल्यान आपनारा पून काम सर्व दा सिद्ध कार्यवाला नित्य त्रूप्त सर्व प्रत्यक्ष्चोनारा जालनारा भक्त अने स्त्रीयोमा भक्ति रस्नु दान करनारा सर्व सव भाग्य निलय परमाश्चर्य रूपद्रू अनन्य पुरुष स्वामी द्वार का भाग्य पाजनम सर्व सवभाग्य अने अईश्वर्यना भंडर अती विस्मय जनक रूपने धारन करनारा अनन्य भक्तोना रक्षक साधान अने फल रूपे केवल भगवानने जालनारा अनन्य भक्तोना स्वामी द्वारका नगरीना परम सौभाग्य स्वरूप बीज संस्कार करिताच परिक्षिक ज्ञान पोशकह सर्वत्र पुना गुणक सर्व भूशन पूशितह परिक्षित राजान बीज रूप कर्मो पाजित देहने निव्रुत करी बग्वद बजन योग्य देहने निर्मान करनारा परिक्षित राजाना ज्ञाननु पोशन करी नित्य प्रकाशापनारा सदा सर्वत्र शडैश्वर्यादी पुण गुणवाला अनेक वीत अभूशनो थी अलंकरुत सर्व अलंकारोने शोभावनारा सर्व लक्षण दाताच द्रुतराष्ट्र विमुक्ति दह सन्मार्ग रक्षको नित्यम विदूर पृति पूरकह सर्व प्रकार्ना उत्तम लक्षणोंने आपनारा दुर्यो धनादी दुष्टोंना पिता होवा चत्ता द्रुतराष्ट्रने मुक्ति आपनारा निरंतर सन्मार्ग नु रक्षण करनारा विदूर जीने प्रेम लक्षण भक्ति थी उन करनारा लीला व्यामोह करताच काल धर्म प्रवर्तकह पांडवाना मुक्षदाता परिक्षित भाग्य वर्धनह मानुष लिलाव वडे आशूरी जीवोने व्यामोह करनारा कालना विवीद धर्मोने फेलावनार भक्त पांडवोने मोक्षापनार राजा परिक्षित ना भाग्य ने उज्वल करनार कली निक्रह करताच धर्मा दीनाम्च पोशकह सत संक्ञानहे तूष्च श्री भागवत कारणम कल युगना पर विजय करनारा धर्म गायो प्रामन अने प्रुत्वी आदी दीन जनोना संरक्षक सत्संग ज भगवत स्वरूपना ग्णानमा कारण रूपे छे देवा श्रीमत भागवतनी उत्पतिना कारण रूप प्रकृतिना कार्य रूप देहा दी अने अध्रश्ट प्रारप्था दिने दूप